नमस्ते फ्रेंड्स, welcome to Deepshi की दुनिया में। तो आज हम बनाएंगे टी लाइट कैंडल होल्डर या मिट्टी के दिए से टी लाइट कैंडल होल्डर या peacock tea light candle holder. तो ये मैंने लिया है मिट्टी का दिया बड़ा सा और दो CD। मेरे घर पे बहुत सारी पड़ी थी, अभी पड़ी हैं, तो मैंने सोचा चलो इस तरह से यूज़ कर लेते हैं। इस तरह सेट करके देख लें और ऊपर वाली जो CD पकड़े हैं हाथ में उसको कट करना है। एक CD को ही कट करना है। इस तरह से निशान लगा लें और इस तरह से कैंची की हेल्प से कट कर दें। और ये मैंने ली है एयर ड्राई क्ले, तो इन दोनों को मिक्स कर लेंगे। अब हम बनाएंगे मोर की गर्दन की शेप। 20 या 30 मिनट के लिए इस तरह से बना के रख देंगे, जिससे कि ये सेट हो जाएगी, थोड़ी थोड़ी सूख जाएगी, ड्राई हो जाएगी। फिर हम इसको चिपकाएंगे। अगर सर्दी है तो ये जल्दी नहीं सूखती है, थोड़ा टाइम लगता है। गर्मियों में जल्दी ड्राई हो जाती है, इसलिए इसको 20 या 30 मिनट के लिए रख देंगे। इसके बाद हम तब तक दूसरा काम कर लेते हैं। अब हम मोर की जो पंख होते हैं उनको बनाएंगे इस तरह से। इस तरह से बहुत सारे बना लेंगे और इस सीढ़ी पर उल्टी तरफ इस तरह से चिपका लेंगे। ग्लू की हेल्प से सभी को इस तरह से चिपका लेंगे। अब हम इस तरह से बड़ी सी रोटी बेल लेंगे और एक सर्कल काट लें, गोल चूड़ी हो या किसी का ढक्कन हो। और ये मैंने पेन का कैप लिया है, उसकी हेल्प से इस तरह से डिजाइन बना रही हूँ। तो इस तरह से आप बना सकते हैं और ग्लू की हेल्प से इस तरह से बीच में स्टिक कर देंगे। और पेन के कैप की हेल्प से इस तरह सर्कल बना लेंगे। और जो नीचे हैं, नीचे की तरफ लगे हैं, पेन की उल्टी साइड से सर्कल बना लेंगे। निडल की सहायता से, सुई की सहायता से हम इस तरह से लाइन खींच लेंगे। तो ये बन के तैयार हो गया। तो अब हम मोर की चोंच बनाएंगे। तो ग्लू की हेल्प से इस तरह से स्टिक कर लेंगे, चिपका लेंगे।
और पेन के कैप से या पेन के पीछे के भाग से इस तरह से डिटेलिंग कर लेंगे। इस तरह से सर्कल बना लेंगे और बीच में ग्लू लगा के इस तरह से रख लेंगे। इसके बाद हम दिए में इस तरह से ग्लू लगा लेंगे और इस तरह से चिपका लेंगे, जिससे ये अच्छी तरह से चिपक जाए। जो लाइन खींची उसके बीच भाग में इस तरह से रखना है। क्ले लगाएंगे, फिर इसको रखेंगे इस तरह से बीच में रख के चिपका लेंगे, इससे मजबूती मिल जाएगी। इस तरह से क्ले और ग्लू लगाकर इस तरह से ऊपर भी चिपका लेंगे। इन दोनों को इस तरह से चिपका लेंगे, जिससे मजबूती मिल जाएगी, मजबूत हो जाएगा। अब हम इस तरह से क्ले लेंगे और इसके पीछे भाग में क्ले को लगा लेंगे, फिर ग्लू लगाएंगे। इसके बाद हम इस तरह से चिपका लेंगे। ये देखिए इस तरह से चिपका लेंगे। और इसे पहले से ही बना के रख लें, 20 या 30 मिनट ये सेट हो जाए, फिर चिपकाते हैं हम, तो ये आसानी से सही से सेट हो जाती है। अब हम मोर के विंग्स बनाएंगे, पंख बनाएंगे इस तरह से। पहले ड्रॉ कर लें, फिर कट करके फिर जो भी शेप बनानी है वो बनाएंगे। इस तरह से चाकू की हेल्प से इस तरह से कट कर लेंगे, जिससे आसानी हो जाती है। हम पेपर से ड्रॉ करके कटिंग कर लेते हैं तो इस तरह से बनाने में आसानी हो जाती है। ये देखो बन गए। इसी तरह से दूसरा भी बना लेंगे। ये मैंने इस तरफ रखा है तो इसको उल्टी तरफ इस तरह से पलट देंगे तो दूसरा भी बन जाएगा, है ना कितना आसान तरीका। तो इसी तरह से भी बना लेंगे। ये देखिए अब हम ग्लू लगा के उनको चिपका लेंगे, स्टिक कर लेंगे, विंग्स को चिपका लेंगे इस तरह से।
अब हम ग्लू लगा के इस तरह से फिर से ये पंख बना के इस तरह से छोटे छोटे लगा लेंगे। और आप ज़मीन है जो उसमें जो मनपसंद कोई भी डिज़ाइन बनानी है वो बना लेंगे। नीचे से फ्लावर या पत्थर छोटे छोटे जो भी आप लगाना चाहें वो अपने हिसाब से बना लें। और पेन की हेल्प से इस तरह से पंख जो बनाए हैं उनमें भी बना लेंगे। अब हम कलर कर लेंगे। सबसे पहले मैंने इस पे पूरे पे ब्लैक कलर किया है, ब्लैक एक्रिलिक कलर। ये देखिए कम्प्लीटली ड्राई हो गया है ये। अब हम ब्लू कलर करेंगे। तो ध्यान से देखिए कौन कौन से कलर किए हैं मैंने। और इस पर लाइट ब्लू कलर किया है, थोड़ा ग्रीन का शेड भी दिया है। इस तरह से यहाँ पर भी ग्रीन कलर कर लेंगे। और जो कलर बच गया था वो मैं इसमें अंदर करती गई, क्यों वेस्ट करना है तो मैं अंदर ही इसमें करती गई। तो ये भी कलर हो गया। अब हम जो विंग्स बनाए हैं उनमें वाइट कलर करेंगे पहले, उसके बाद नीचे की तरफ ब्लू कलर कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक गलती की थी, क्योंकि गलतियों से ही तो सीखते हैं। ब्लू कलर कर दिया यहाँ पर। यहाँ पर मैंने सिल्वर कलर करना था, जिसलिए चमक आ जाए थोड़ी सी, उसके बाद ब्लू कलर करना है। तो आप पहले सिल्वर कलर करें, उसके बाद ही ब्लू कलर करें। और यहाँ पर विंग्स में मैं गोल्डन और रेड का टच दे रही हूँ। तो इस तरह से जल्दी जल्दी से कलर कर लेंगे। और फिंगर टिप्स की हेल्प से इस तरह से सिल्वर कलर लगा लें, जिससे चमक आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं चोंच भी बना ली, कलर कर लिया गोल्डन कलर चोंच पे।
आइज बना लें। और ये देखिए क्राफ्ट बन के तैयार हो गया, कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा था। और आप बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर नहीं किया है तो। उसके बाद बेल को दबा दें, उसके बाद ऑल लिख के आएगा उसको दबा दें, जिससे कि आपको मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ सपोर्ट करें। मिलते हैं एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए friend thank you and bye bye.